बिल्कुल आम है ये। इसी तरह नज़र या mannat mangna इबादत है, याद रखिए। नज़र या mannat mangna इबादत है, ये मामूली चीज़ नहीं है, ये इबादत है। लेकिन एक बात वजाहत कर दूँ यहाँ, ये इबादत है लेकिन पसंदीदा नहीं है, की जा सकती है, mangna जायज़ है, मांग ले तो पूरा करना वाजिब है, लेकिन पसंदीदा नहीं है। मतलब ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि इसको मतलब इसको कहेंगे सजेस्ट किया जाए कि नहीं करो। हमारे पास चूँकि मैं क्यों मैं कह रहा हूँ हर चीज़ के लिए बस नज़र और mannat, कुछ हो नहीं हो mannat मांग ली मैंने, दो रकात की, चार रकात की, दस रकात की, दो रोज़ों की, चार रोज़े की, दस रोज़े की, हज की, उम्रे की, फलां की, और इतनी मन्नतें मैंने औरतों को कुछ देखा कि मन्नतों का समझो वही खाता लेके बैठ सकते हो, कितनी मन्नतें मांग ली इसमें से एक भी पूरी नहीं हुई आज तक। बच्चा पैदा होने वाला था, दादी ने एक mannat मांग ली, अम्मा ने एक mannat मांग ली, पप्पू ने एक mannat मांग ली, चाची ने एक mannat मांग ली, पूरे घर ने एक mannat मांग ली, अब्बा की mannat अपनी चल रही। तो मन्नतें मन्नतें मतलब मन्नतों का रिकॉर्ड कीपिंग भी अगर करें ना तो परेशान हो जा रहे हैं हम लोग। तो ये कोई ऐसी चीज़ नहीं कि बस धक्के धक्के को मांगी जाए। पहली चीज़ पसंदीदा इस माने में नहीं है कि ये कोई वाजिब और फ़र्ज चीज़ नहीं है, ये एक ऐसा वादा है जो इंसान अपने आप पे खुद लाद लेता है कि मैं ये करूँगा अगर ये हो जाए तो। और ये बात भी वाजिब हो कि mannat तकदीर को बदल नहीं सकती, याद रखिए। जैसा कि मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला ने तय कर दिया किसी को लड़कियां देना, क्योंकि औलाद देना अल्लाह का काम है, mannat नहीं दिला सकती आपको, समझे। तकदीर में होगा तो ही वो होगा। तो mannat mangna जायज़ है, मुबाह है mannat mangna, लेकिन पसंदीदा अमल नहीं। अल्लाह के रसूल ने इसको पसंद नहीं किया, बल्कि हदीस में तो फरमाया अल्लाह बकील से, कंजूस से पैसा निकाल लेता mannat के जरिए, ठीक। तो पसंदीदा नहीं है, लेकिन मांग ली जाए तो पूरा करना वाजिब है, ये बात याद रख लीजिए। क्योंकि वो इंसान ने अपने ऊपर लाद लिया उस चीज़ को, mannat मांगे कि मैं फलां काम करूंगा, ठीक है। तो इस बात को समझने की ज़रूरत है, ठीक। लेकिन mannat याद रखिए, सबसे पहले इबादत है याद रखिए। लेकिन इसके ताल्लुक से जैसा माशरे में बहुत सारी इबादतों के ताल्लुक से गलत फहमियाँ हैं, mannat के ताल्लुक से भी लातादाद गलत फहमियाँ हमारे समाज में बहरहाल पाई जाती है। जब दर्स लूँगा तो मुख्तलिफ गलत फहमियों को इशारा करते हुए इंशाअल्लाह चलूँगा। आइए, अब Mannat Kaun Maang Sakta Hai पहले वो देख लेते हैं, यहाँ से शुरू करते हैं। कौन मांग सकता है, इसकी अहलियत, अहलियत समझते हैं मतलब उसका अहल कौन है, कौन mannat मांग सकता है। तो चूंकि mannat एक इबादत है, इबादत को जो अहलियत की शराइत है, मतलब कौन इबादत कर सकता है, वही शर्त mannat के लिए भी है। और इबादत के लिए क्या शर्त है? आकिल हो, तो पागल के लिए इबादत नहीं कोई भी, उससे पूछ भी नहीं। बालिग हो, क्योंकि ना अल्लाह नमाज का पूछ करेंगे ना रोज़े की पूछ करेंगे किसी चीज़ की, अगर इंसान बालिग ना हो तो। हदीस के वाज़ेह अल्फाज है, तीन लोगों से कलम उठा लिया जाता है, मतलब कलम उनकी बातें नहीं लिखता। एक पागल, ठीक है, दूसरा जो बच्चा बालिग नहीं हुआ, तीसरा जो आदमी सोया हुआ है, नींद की हालत में कुछ हो जाए अल्लाह पूछ नहीं करता उसकी। तीन लोगों से कलम उठा लिया जाता है, मतलब उनकी पूछ नहीं होती आमाल की, तो उसमें बच्चा भी जो बालिग नहीं हुआ। तो पहला तो आकिल हो, दूसरा बालिग हो, तीसरा मुसलमान हो।
इसी तरह जो है अगर माल के ताल्लुक से mannat मांगता है तो आज़ाद होना भी शर्त है, क्योंकि ग़ुलाम किसी माल का मालिक नहीं होता, याद रखिए। लेकिन अब ग़ुलामी नहीं है तो वो तफसीलात में जाके फ़ायदा नहीं है। बहरहाल तो आकिल हो, बालिग हो, इसी तरह जो है एक मुसलमान हो, ठीक है, तो वो mannat बहरहाल मांग सकता है, ठीक। इसी तरह जो है mannat मांगने के लिए क्या अल्फाज अदा करेंगे, तो इसके लिए कोई मखसूस अल्फाज नहीं है। लेकिन अगर समझ लीजिए कोई इंसान कहे मुझ पर अल्लाह के लिए काम लाजिम है कि मैं करूँगा, जैसा कि अगर मैं पास हो गया तो मुझ पर यह लाजिम है कि मैं ये करूँगा, ये होगी mannat. अच्छा, इसमें कोई ख़ास तरीक़ा नहीं है, गला पकड़ के, कान पकड़ के, सीने पे हाथ रख के, कुछ भी कोई तरीक़ा नहीं। आप दिल में भी बोल सकते हैं ये चीज़ की अल्लाह अगर ये हो जाए तो मैं ये लाजिम करूँगा अपने ऊपर, कर लूँगा ये अमल, तो ये हो गई mannat आपकी। या ऐसा भी हो सकता है मैं mannat मांगता हूँ, मैं नज़र मांगता हूँ, अल्फाज अदा करें आप, या अल्लाह मैं mannat मांगता हूँ कि अगर मेरा ये काम हो जाए तो मैं ये करूँगा, ये भी हो गया mannat, ये अल्फाज भी अदा कर सकते हैं। या कोई ये कहे मेरा अल्लाह से वादा है कि मैं फलां काम करूँगा, ये भी mannat है, इसको भी नज़र बोलते हैं। जैसा कि अल्लाह मैं वादा करता हूँ तुझसे कि मैं ये काम करूँगा अगर ये हो जाए, तो ये भी हुई mannat, याद रखिए। तो mannat के लिए कोई ख़ास लफ्ज़ नहीं, कोई ख़ास तरीक़ा नहीं, दिल में सोच ले, ज़बान से बोल दे अल्लाह mannat करता हूँ, अल्लाह तुझसे वादा करता हूँ, अल्लाह मैं ये काम करूँगा फलां हो जाए, तो ये सब चीज़ें काफ़ी है, लफ्ज़ के साथ भी और दिल का इरादा भी हो, दोनों ही शक्लों में ये चीज़ें दुरुस्त है, याद रखिए।
अस्सलाम वालेकुम। आप भी हमारे इस काम में तआवुन करें अपनी ज़कात और सदक़ात के ज़रिए। डोनेशन डिटेल्स के लिए डोनेट अस पर क्लिक करें। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए हैं तो इसे शेयर करें और सवाब के हकदार बनें। रोज़ाना हमारे वीडियोस को पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए वीडियो में दिए गए आईडी को सर्च करें। जज़ाकल्लाह।